गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आपका स्वागत है। मैं प्रोफेसर रंजना श्रीवास्तव, प्रवक्ता समाजशास्त्र की आपका स्वागत करती हूँ PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर। अगर आपने इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उस पर भी प्रेस करना नहीं भूलिएगा, ताकि हमारी सभी नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सके। आज एक बार मैं फिर उपस्थित हुई हूँ एक नए टॉपिक के साथ। आज का टॉपिक है पर्यावरण का दैनिक जीवन में महत्व। पर्यावरण का हमारे जीवन में बहुत महत्व है। मनुष्य एक पल भी इसके बगैर नहीं रह सकता। यह हरे भरे पेड़ पौधे हमारे जीवन का अभिन्न अंग है। प्रकृति के बिना मानव जीवन की कल्पना भी नहीं की जा सकती है। जल, थल, वायु, अग्नि, आकाश, इन्हीं पाँच तत्वों से ही मनुष्य का जीवन है और अंत में जीवन समाप्त होने पर वह इन्हीं में विलीन हो जाता है। प्राचीन काल में मनुष्य अपने चारों ओर की सुंदर प्रकृति को सहेज कर रखता था। मनुष्य का जीवन बहुत सीधा सीधा और सरल था। वह अपनी पूरी मेहनत और लगन से कार्य करता था और साथ ही अपने आसपास के पेड़ पौधों की भी सुंदर और स्वस्थ वातावरण बनाए रखता था। धीरे धीरे उसके जीवन में परिवर्तन आया और अपने कठिन परिश्रम से मनुष्य ने अपने जीवन में बहुत प्रगति कर ली। उसका रहन सहन और बेहतर होने लगा। धीरे धीरे समय बदला और मनुष्य ने अपने जीवन में नए नए आविष्कारों से न जाने कितनी उपलब्धियाँ हासिल कर ली। बड़ी बड़ी गगनचुंबी इमारतें खड़ी कर दी, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ, मिल आदि बन गई और इन सब उपलब्धियों के साथ जाने अनजाने वह प्रकृति के साथ छेड़छाड़ भी करते गया और हमारी प्रकृति को नुकसान पहुँचाते गया, जिसका उसे एहसास तक नहीं है। आज हम देखते हैं कि पहले जिस प्रकार वन उपवन आदि होते थे, हर जगह जहाँ पर भी घने वृक्ष आदि हैं उसे काट काट कर वहाँ पर बड़ी बड़ी इमारतें बनाई जा रही हैं। इसका हानिकारक प्रभाव मनुष्य के जीवन पर ही पड़ रहा है, जिससे वो अनभिज्ञ है या फिर इसको समझना नहीं चाहता। फैक्ट्री आदि से जो धुआँ निकल रहा है और उससे खराब रासायनिक तत्व जो जलाशयों में डाल दिया जाता है, उससे जल प्रदूषण फैलता जा रहा है और धुएँ से निकलने वाली विषैली गैस हवा को जो प्रदूषित कर वायु प्रदूषण फैला रहा है। इसी प्रकार यातायात के साधनों से जो प्रदूषण फैल रहा है वो भी एक चिंता का विषय बन चुका है। लोगों के स्वास्थ्य पर इसका बहुत बुरा असर पड़ रहा है। लोग श्वास संबंधी और अन्य बीमारी के शिकार हो रहे हैं। यह स्थिति अत्यंत घातक है। आजकल ज़्यादातर घरों में, ऑफिसों में और कारों में एयर कंडीशनर लगे हुए हैं और जिनका अधिक इस्तेमाल करने से बाहर का तापमान बहुत बढ़ता जा रहा है। और समाचार पत्रों में पढ़ते रहते हैं कि ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। मनुष्य को इस विषय पर गंभीर रूप से विचार करना होगा कि प्रकृति से खिलवाड़ नहीं करें और प्राकृतिक संतुलन को बनाए रखें। हम हमें यह जागरूकता लानी हो, लानी ही होगी कि अपने आसपास जहाँ संभव हो वृक्षारोपण करें। आसपास जहाँ संभव हो वृक्षारोपण करें। ज़्यादा से ज़्यादा वृक्ष लगाएँ। हमें अपने बच्चों को भी जागरूक करना चाहिए। हम अपने बच्चों को, बच्चों का जन्मदिन बहुत प्यार से मनाते हैं, पार्टी करते हैं, उनके दोस्तों को बुलवाते हैं। हमारे बच्चे खुश भी हो जाते हैं। कितनी बार माँ बाप बहुत पैसा भी खर्च करते हैं। कभी कभी हम कुछ अलग भी कर सकते हैं, जैसे उनके जन्मदिन पर हम उनके हाथों से एक छोटा सा पौधा लगवा सकते हैं और अपनी प्रकृति की महत्ता को समझा सकते हैं। अपने हाथों से एक छोटा सा पौधा लगाकर बच्चे को बहुत खुशी तो होगी ही, साथ ही वह उस पौधे की देखभाल भी बहुत प्यार से करेगा और धीरे धीरे वह पेड़ पौधों की हमारे जीवन में क्या महत्ता है उसको भी समझेगा। पर्यावरण के लिए हम सभी को जागरूक होने की आवश्यकता है। पर्यावरण को बचाने के लिए हमको साफ़ सफ़ाई का भी बहुत ध्यान रखना चाहिए। जहाँ तक हो सके हमें अपने आसपास सफ़ाई रखनी चाहिए। कई लोग इस ओर ज़रा भी ध्यान नहीं देते हैं। जहाँ मन आया वहाँ कचरा फेंक देते हैं, फिर चाहे वो सड़क हो या उनके घर के आसपास की जगह। यह बिल्कुल गलत बात है। इस तरह की गंदगी फैलाने से बीमारियाँ फैलती हैं, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक हैं। प्लास्टिक की थैली आदि से जो गंदगी और प्रदूषण फैल रहा है, वह एक चिंता का विषय बन चुका है, क्योंकि इससे हमारे पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुँच रहा है। इसलिए प्रत्येक नागरिक को सजग रहना बहुत ज़रूरी है। जिस तरह से हमारे देश के प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी दिन रात देश के विकास के लिए कार्य कर रहे हैं और स्वच्छता अभियान के द्वारा उन्होंने देश में जो क्रांति लाई है, वह बहुत सराहनीय है। और उनके इस स्वच्छता अभियान में हर एक नागरिक का फ़र्ज़ बनता है कि वो पूरी तरह से उनके इस कार्य में सहयोग दे और उनकी इस सोच के साथ जुड़े। तभी यह संभव है कि हम एक स्वच्छ और स्वस्थ वातावरण में रह सकेंगे। Thank you.